Yes, ninth class, good morning. देखिए, अपन ने अभी आप लोगों की एक्सरसाइज शुरू करी थी 6.2, उसके दो सवाल आपको करा दिए गए थे, आप लोगों ने कर लिए होंगे। अब आगे के सवाल जो हैं वो मैं आज समझा रहा हूँ आप लोगों को। आज आपकी एक्सरसाइज खत्म हो जाएगी। तो देखिए, तीसरा सवाल क्या दे रखा है, ये आप लोगों को चित्र बना के बता रखा है। इस चित्र में क्या क्या है वो बता देता हूँ। यदि ए बी समांतर है सी डी और ई एफ लंब है सी डी पर और कोण जी ई डी बराबर 120 डिग्री है, तो आपको ये कोण निकालने हैं। कोण ए जी ई, कोण जी ई एफ तथा कोण एफ जी ई, इनके मान अपने को ज्ञात करने हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहले देखिए आप लोग यहाँ इसका हल क्या करेंगे वो बताता हूँ आपको। आप देखिए ये लंब है इसके ऊपर, कौन सी, क्योंकि ई एफ लंब है किसके ऊपर, सी डी पर, इसलिए कौन सा कोण, ये वाला कोण कितने का हो गया, 90 डिग्री का हो गया कि नहीं भाई। ये दोनों समांतर रेखाएं, ये आपको दे रखा है, ए बी समांतर है सी डी और ई एफ लंब है सी डी पर। तो कहने का मतलब देखो ये दोनों समांतर रेखाएं तो ये हो गई तिर्यक रेखा। तिर्यक रेखा, ये कोण आपको कितना दे रखा है, 90 डिग्री, तो ये भी कितने का हो जाएगा, 90 डिग्री का। इसलिए कौन सा कोण, कोण ई एफ जी बराबर हो गया 90 डिग्री। ये कोण निकल गया। अब आप देखिए आपको ये भी दे रखा है, ये पूरा कोण कितने का है, क्योंकि कोण जी ई डी बराबर है 120 डिग्री। कहां से आया ये आपको दे रखा है प्रश्न में। कोण जी ई डी बराबर कितना है, 120 डिग्री। अब आप देखिए इस कोण का, इस जी ई डी को मैं दो भागों में लिखवाऊं, देखो क्या है, इसलिए कोण G E F, G E F plus कोण डी ई एफ बराबर कितना, 120 डिग्री। अब आपको यहाँ पर कोण डी ई एफ का मान दे रखा है कितना, 90 डिग्री, इसलिए कोण जी ई एफ प्लस 90 डिग्री बराबर कितना आया, 120 डिग्री। इसलिए कोण जी ई एफ बराबर आएगा आपके 120 माइनस का 90 बराबर कितना आ गया, 30 डिग्री। तो ये कोण निकल गया, देखिए कौन सा, G E F, G E F आपने निकाल दिया। फिर इसके बाद में अब दूसरा कोण देखिए ये निकल गया, ये कोण अपने पास आ गया, कितने का आ गया ये, ये आया आपके 30 डिग्री का। अब अपन ये कोण निकाल सकते हैं क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, ये मैं मिटा रहा हूं, देखो आप लिखेंगे आगे त्रिभुज ई एफ जी में, त्रिभुज ई एफ जी में देखो तीनों कोणों का योग होता है कितना, 180 डिग्री। आपको दो कोण पता है यहाँ, तो ये कोण निकालेंगे अपन, कौन सा कोण, कोण F G E, F G E बराबर 180 डिग्री माइनस इन दोनों कोणों को देखो, कोण जी एफ ई प्लस कोण जी ई एफ, इन दोनों को जोड़ के घटा दो, तो ये आया आपके 180 डिग्री माइनस, अब आपके बचा कितना, देखो ये कितने का दे रखा है, ये है आपके 30 डिग्री का और ऊपर वाला कितने का है 90 डिग्री का, तो ये कितना हुआ 120 डिग्री। तो कहने का मतलब ये आ गया आपके 60 डिग्री का आ गया, ठीक है ना। अब आपको एक कोण और निकालना है और वो कोण है आपके कौन सा, देखिए इसके अंदर है आपके ए जी ई, ए जी ये वाला कोण और निकालेंगे। अब आपके पास में ये कोण आ गया कितने का, 60 डिग्री का। अब आपको दिख रहा है ये कोण कैसा है, देखो यहाँ पर कोण ए जी ई, ध्यान से देखना, ए जी ई प्लस कोण एफ जी ई बराबर कितना है, 180 डिग्री। कारण क्या है, रेखिक कोण युग्म है, रेखिक कोण युग्म है, ठीक है ना। अब रेखिक कोण युग्म है और आप लोगों को मालूम है रेखिक कोण युग्म यानी एक सीधी सरल रेखा पर बने हुए कोण है, इन कोणों का योग कितना होता है 180 डिग्री। अब आपको यहाँ पे कौन सा कोण दे रहा है, कोण अपने को ये पता लग गया कितने का है कोण ए, ये है आपके ए जी ई, ये तो अपने को ज्ञात करना है, इसलिए कोण ए जी ई बराबर 180 डिग्री माइनस कोण F G E, F G का मान है कितना 60 डिग्री, कितना है 60 डिग्री। तो ये आप लोगों के आ जाएगा कितना, 180 में 60 गए तो ये आ जाएगा 120 डिग्री। इस तरीके से अपन तीनों कोणों का मान निकाल लेंगे। तो ये है आपके सवाल नंबर कौन सा, 3। अब इसके बाद में आते हैं सवाल नंबर 4 पे। सवाल नंबर 4 क्या है वो देखिए अब आप लोग, अच्छा सवाल है सवाल नंबर 4, देखिए ध्यान से, चित्र आप लोगों के बना हुआ है सामने। इसमें क्या दे रखा है अपने को, इसमें दिया है देखिए चौथे में पी क्यू समांतर है एस टी के, ये दोनों समांतर रेखाएं हैं, ठीक है। और क्या दे रखा है, कोण पी क्यू आर बराबर है 110 डिग्री, ये वाला 110 डिग्री का है, और कोण R S T, R S T ये दे रखा है 130 डिग्री। तो कोण क्यू आर एस का मान निकालना है, ये वाला अंदर वाला कोण निकालना है। तो इसके लिए क्या करते हैं अपन एक रचना करेंगे। रचना क्या करेंगे, देखो रचना है, देखिए ये लिखना पड़ेगा आप लोगों को, रचना एक्स वाई समांतर एस टी खींची। अब समांतर रेखा हो गई। अब आप देखिए आप लोग क्या क्या करना है अपने को, अपने को तो ये कोण निकालना है। अब आप देखिए ये और ये दोनों रेखाएँ समांतर, तो ये पूरा कोण कितने का होगा बताओ। देखो चूंकि अब इसका हल, चूंकि पी क्यू समांतर है किसके, एक्स वाई के। क्यों समांतर हुआ बताओ? क्योंकि एस टी एक्स वाई के समांतर है और एस टी पी क्यू के समांतर है, इसलिए पी क्यू किसके समांतर हो गया, एक्स वाई के। तो देखो पी क्यू समांतर है एक्स वाई तथा क्यू आर एक तिर्यक रेखा है, क्यू आर एक तिर्यक रेखा है। तो देखो जेड की आकृति बन गई कि नहीं, ये, ये और ये, ये जेड बन गया। तो कौन सा कोण, इसलिए कोण पी क्यू आर बराबर कोण Q R Y, Q R Y. अब ये क्यों है, ये एकांतर अंतः कोण है, एकांतर अंतः कोण है। ये मैंने आपको बताया था एकांतर अंतः कोण क्या होते हैं, आपस में बराबर होते हैं। अब देखो ये दोनों रेखाएँ समांतर हैं, तो इस कोण का और इस कोण का योग कितना होगा, 180 डिग्री। ये तो आपके ये आ गया पी क्यू आर बराबर कोण क्यू आर वाई, और पी क्यू आर का मान कितना है 110, तो 110 लिख दो यहाँ। अब आप देखिए इसी प्रकार एक भुजा और है, एस टी समांतर है किसके, एक्स वाई के, तथा एस आर एक तिर्यक रेखा है, एस आर एक तिर्यक रेखा है। तो कौन कौन सा कोण, इसलिए कोण टी एस आर, कोण टी एस आर प्लस कोण एस आर वाई बराबर कितना आया 180 डिग्री, क्योंकि ये क्या है, क्रमागत अंतः कोण है, क्रमागत अंतः कोण है, और क्रमागत अंतः कोणों का योगफल कितना होता है 180 डिग्री। अब आप इसमें मान रखें, देखो टी एस आर का मान कितना है 130 डिग्री, 130 डिग्री प्लस कोण एस आर वाई बराबर 180 डिग्री, इसलिए कोण एस आर वाई बराबर 180 माइनस 130 बराबर कितना आ गया 50 डिग्री। अब आप देखिए ये पूरा कोण कितने का है 110 डिग्री का, अपने पास में ये कोण आ गया कितना 50 डिग्री का, तो ये कितने का बच गया 60 डिग्री का हो गया कि नहीं हो गया। इसलिए अभी देखिए अपने पास में चूंकि कोण क्यू आर वाई बराबर है 110 डिग्री, और क्यू आर वाई को क्या लिख सकते हैं, या कोण क्यू आर एस प्लस कोण एस आर वाई बराबर कितना? 110 डिग्री। अब आपको एस आर वाई का मान पता है कितना है, इसलिए कोण क्यू आर एस बराबर 110 और माइनस के कितने? 50 बराबर कितना आ गया? 60 डिग्री आ गया। तो इस तरीके से आपका अच्छा सवाल है, ये पूरा हो गया है। इस सवाल को आप आसानी से कर सकते हैं। अब एक सवाल और है, वो और मैं बता देता हूँ, फिर आपकी एक्सरसाइज खत्म है। इसके अंदर आप लोगों के इसी तरीके के सवाल हैं, तो आप लोग आसानी से इनको कर सकते हैं। क्या है देखिए लास्ट सवाल इसमें दिया हुआ है आप लोगों को, देखो क्या है, ये दो रेखाएं हैं, ये दोनों समांतर हैं। आकृति में ए बी समांतर है सी डी के, तो ये है आपके ए बी और ये है सी डी, ठीक है। फिर इसके बाद में कोण ए पी क्यू, अब यहाँ पे इस तरीके से संरचना बनी हुई है, ये पी, ये क्यू और है आपके, फिर इसके बाद में एक दे रखा है आर, ठीक है ना। अब इसमें अपने को ये दे रखा है कोण 50 डिग्री का, ये कोण 50 है, ये कोण वाई है, फिर इसके बाद में ये कोण आप लोगों के ये दे रखा है, ये है आपके 125 डिग्री का, ये वाला कोण 125 डिग्री का है। और ये जो आपके दे रखा है एक्स, एक्स आपके है ये वाला कोण, तो इसमें अपने को एक्स और वाई का मान ज्ञात करना है। देखो किस तरीके से करेंगे। यहाँ पर देखिए अब आप लोग, ये दोनों रेखाएं समांतर है, ये वाली और ये वाली दोनों समांतर हैं। तो इसका हल देखिए कैसे लिखेंगे, ये आप लोगों के है छठा सवाल। क्योंकि ए बी समांतर है किसके, ए बी समांतर है सी डी के, और पी क्यू क्या है, एक तिर्यक रेखा है, पी क्यू, पी क्यू एक तिर्यक रेखा है। तो अब आप समझ गए होंगे, देखिए जेड की आकृति बन गई कि नहीं है, ये, ये और ये, इसलिए कोण x बराबर कितना आ गया 50 डिग्री। कारण एकांतर अंतः कोण, एकांतर अंतः कोण है, ठीक है ना। ये तो हो गया आपका पहला, x का मान निकल गया। अब इसके बाद में देखिए दूसरा, दूसरा क्या निकालेंगे अपन, ये पूरा कोण, कई तरीके हैं इसके, जैसे पहले ये निकाल लो फिर ये निकल जाएगा, या फिर आप लोग समांतर रेखाओं से लें। इसी प्रकार से देखो इसी प्रकार ए बी समांतर है किसके? सी डी के, तथा पी आर एक तिर्यक रेखा है, पी आर एक तिर्यक रेखा है, ठीक है ना। तो फिर देखिए जेड की आकृति बन रही है, ये, ये और ये बन गया जेड। तो कौन सा कोण आएगा? कोण ए पी आर, इसलिए कोण ए पी आर बराबर किसके होगा? कोण पी आर डी के, कोण पी आर डी के। अब आप देखिए ए पी आर को अपन क्या लिख दें, इसलिए 50 डिग्री प्लस कोण वाई बराबर पी आर डी का मान कितना है? 125 डिग्री, ठीक है ना। इसलिए कोण वाई बराबर 125 माइनस के 50, 125 में 50 जाएंगे तो 75 डिग्री। तो इस तरीके से आपकी एक्सरसाइज कौन सी, ये है आपकी 6.2 खत्म हो गई। समझ में आ गई होगी, प्रैक्टिस करना, ठीक है ना। धन्यवाद, कल आपको अगली चीज बताई जाएगी।